आजकल हमारे देश में पेट्रोल और टीजल के प्राइसे खी से भी महंगे हो गए हैं। यही हाल रहा तो एक दिन ऐसा भी आएगा जब पेट्रोल और टीजल के लिए भी आमें लोन लेना पड़ेगा हैं। जो पेट्रोल और टीजल के पूरी कहानी तो वीडियो को बिलकुल स्किप मत करना। दोस्तों विडियो में पेट्रोल और डीजल निकालने का जो प्रोसेस आप देखेंगे उससे आपको पता लग सकता है कि इने बनाना काफी आसान है लेकिन जो देखता है वो अक्सर सच नहीं होता इनकी मेनिफेक्चरिंग यानि कि इने बनाने की प्रोसेस की वज़े से भी पेट्रोल और डीजल इतने महंगे होते जा रहे हैं क्योंकि इस प्रोसेस में आरबों रोपे खर्च होते हैं जसे पेट्रोलियम का जाता है और यह दोनों ही फ्यूल इसी पेट्रोलियम से बनते हैं पेट्रोलियम एक Latin शब्द है जिसका मतलब है चट्ठानों से मिलने वाला 트ेल जोकि जमीन के अंदर पाया जाता है वैसे इस पेट्रोलियम के बनने की भी अपनी Interesting कहानी है आज से हजारों लाखों साल पहले जब इस धर्ती पर समय समय पर कई बार विराशकारी आपदाय आई तब धर्ती पर रहने वाले चानवर और पेड़ पौथे जमीन की गहराई में दब गए और हजारों सालों तक दबे रहने के बाद जब ये पूरी तरह से डिकंपोज हो गए तब ये पेट्रोलियम में कनवर्ट हो गए और इन में से बहुत सारे ऐसे सोर्सिस समुद्र की अंदर या फिर जमीन की नीचे अभी भी दबे हुए हैं जब इनसान ने पेट्रोलियम और इसकी क्वालिटीज को चाल लिया तो कई बड़े बड़े कुओं से ट्रिलिंग करके इस पेट्रोलियम को निकालना शुरू कर दिया इस पेट्रोलियम में कच्चा तेल याने की क्रूड ओयल होता है इस crude oil में petrol, naphtha, kerosin, diesel और mom जैसी चीज़े होती है एक बार जो इसे निकाल दिया जाता है तो इस कच्चे तेल को कार खाने में ले जाये जाता है इस कार खाने को refinery का जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि कच्चा तेल हर जगा नहीं पाये जाता है और दुनिया में कुछ ही जगाएं हैं जहां ये तेल मिलता है ये petroleum, zemین और समुद्र तोनों जगाओं पर मिलता है जो petroleum समुद्र में होता है उसे निकालने के लिए floating refinery बनाई जाती है और जमीन पर जो तेल होता है उसे निकालने के लिए वाँ कुवे बनाये जाते है ये process सुनने में जितना आसान लगता है उतना होता नहीं है समुद्र हो या फिर जमीन असली वक्त लगता है तेल के source को ठूणने में कई बार तो इसमें सालों लग जाते हैं और अर्बर रुपय भी खर्च होते है जो तेल हम तक पहुचता है उसे ठूणने के लिए समुद्र में कई बड़ी और महंगी मशीन लगाई जाती है जो एक जगे से दूसरी जगे तक तेल ठूणती रहती है जब इस मशीन को एक जगे से तेल मिल जाता है तो इसे आसपास की चटानों से मजबूदी से बान दिया जाता है ताकि ये हिल डूल ना सकें इसके बाद समुद्र के अंदर ड्रिलिंग की जाती है जैसे घरों में नल लगाने के लिए ड्रिल करते हैं वैसे ही लेकिन ये जो ड्रिल होती है वो ये हजारों फीट नीचे तक होती है जैसे ही एक बार इस ड्रिल से तेल मिलता है तो इसे पाइप की मदद से स्तेरती होई रिफाइनरी तक महुचा दिया जाता है जमीन पर ड्रिलिंग का काम भी कुछ इसी तरह होता है एक बार जब तेल को निकाल लिया जाता है तो इने रिफाइनरी में ले जाया जाता है इन रिफाइनरी में इस कच्चे तेल को बड़े बड़े सिलेंड्रिकल बरतोनों में डाल कर करम किया जाता है फिर अलग-अलग temperature पर कच्चे तेल में मौजूद चीज़ें अलग-अलग pipeों की मदद से निकाल ली जाती है अब यह होता कैसे? असल में हमें petrol और diesel, petroleum के अलग-अलग temperature पर मिलते हैं इसलिए इसे अलग-अलग temperature पर गर्म किया जाता है आपको ये तो बताई होगा कि हर तेल का अलग-अलग boiling point होता है और पानी का 100 degree Celsius ऐसे ही कच्चे तेल का भी boiling point होता है लेकिन इसे अलग-अलग temperature उपर उबारा जाता है क्योंकि इस कच्चे तेल में kerosene oil और petrol diesel होते हैं जो अलग-अलग temperature पर ही मिलते हैं जैसे जैसे हम petroleum को अबालते हैं ये कच्चा तेल भाप बनने लगता है इसे ऐसे समुझिए कि diesel को पाने के लिए 260 degree तक कच्चे तेल को अबालना पड़ता है और 40 degree पर हमें petrol मिलता है वहीं 160 degree पर kerosene oil मिलता है इसी तरह एक complex process से petrol, diesel और kerosene oil जैसी चीज़े हमें मिल जाती हैं दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि petrol किस तरह बनता है एक बार जब हमें petrol और diesel मिल जाता है तो इसकी testing होती है कि कितने octane का petrol मिला है जितना ज्यादा octane, उतने ज्यादा महेंगा और अच्छा तेल माना जाता है इसके बाद इसे tankers में फरकर transport किया जाता है इस पूरे process में बहुत सारा investment होता है Indian oil or reliance जैसी कमपनियां इंडिया में petrol और डीजल के लिए अरब और रुपा इंवेस्ट करती है अब तब कई जाकर petrol से हमारी गाड़ी चलती है पेट्रोल बनने का process तो आपने जान लिया तो ये भी बता देगे इसके खीमत इतनी ज्यादा क्यों होती है पहला reason तो आपको अपने आप समझ आ गया होगा जो कि हैसे निकालने का बेहत खर्चीला process पेट्रोल और डीजल को निकालने के इस प्रसस को distillation कहते है इसी प्रसस की वज़े से इनकी खीमत भी अलग अलग होती है अब जिन देशों के पास अपने oil reserve होते हैं वहाँ ये देल सस्ते पढ़ते हैं वहाँ जिन देशों के पास ही reserve नहीं होते हैं जैसे कि इंडिया वहाँ पर इनकी refinery और distillation का खर्चा बढ़ जाता है जैसे कि वो refinery जो समुद्र में ही petroleum से diesel और पेट्रोल बना लेती है वो ज्यादा नहीं है ज्यादा तर समुद्र में सिर्फ कच्चा तेल निकालने की ट्रिल मशीने होती है एक बार जब इस तेल को निकाल लिया जाता है तो इसे बड़ी बड़ी refinery में ले जाया जाता है आज दुनिया भर में पेट्रोल और डीजल की खीमते अलग अलग है क्योंकि manufacturing के साथ साथ government इस पर टेक्स भी खूब लगाती है अपने इंडिया में स्टेट और सेंटर government मिलकर साथ परतिशक से ज़्यादा टेक्स लगाती है इसके अलावा भी पेट्रोल और डीजल की खीमत हमेशा बढ़ती रही ऐसा इसलिए है क्योंकि पेट्रोल नॉन रिन्यूबल सोर्स है यानि कि एक बार ये खत्म हो गए तो फिर इसे दुबारा इस्तिमाल नहीं किया जा सकता इसलिए जैसे जैसे इनका यूज बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे इनके prices भी बढ़ते जा रहे है क्योंकि ये धीरे धीरे खत्म हो रहे है एक्सपर्ट्स कहते हैं कि जतनी स्पीड से हमेने यूज कर रहे है उस स्पीड में दुनिया से 40 से 50 सालों तक देल खत्म हो जाएगा हमारी रोज मर्रा की जिन्दगे में कहीं ना कहीं ये दोनों ही फ्यूल अपना अपना रोल प्ले करते हैं किसानों को ट्रекटर से लेकर 5 स्टार होजलों के चेनरेटर तक टीजल मांगते हैं कुल मिलाकर पेट्रॉल और डीजल आपके पीछे और आप पेट्रोल और डीजल के पीछे हमेशा रहते हैं इसलिए इस पूरे टाइम को आयल एज कहा जाता है और आज के टाइम में इरान, कुवेट और साओधी अरब जैसे देश इसलिए इतने अमीर हैं क्योंकि दुनिया में सबसे ज़ाधा ओयल रिसोर्स इन ही के पास है और इनकी पूरी एकॉनमी इसी पर डिपेंड करती है और इन देशों का एक संगठन है जिसे ओपेक कहा जाता है वही मिलकर तेलों की खीमतें बिताय करता है एक तरह से तेल खीमतों पर इनकी मनमानी चलती है आज भले ही सोलर एनरजी और अलेक्टरिक एनरजी जैसी टिकनोलोजी आ गई हो लेकिन इनके भी प्रडक्शन में कहीं न कहीं दोनों फ्यूल्स का इस्टमाल शामिल है इससे आप ये भी समझ गए होंगे कि आरप के देश जिनके पास खूप सरा तेल है वो इतने अमीर क्यों है अब आपको पूरी बात समझ आ गई होगी कि पेट्रोल और डीजल की खीमते ज़्यादा क्यों है और ये बंद्टे कैसे है अंत में बस हम यही कहेंगे कि पेट्रोल और डीजल नॉन रिणियोबल सोर्स हैं जो एक दिन खत्म हो जाएंगे इसलिए आज के टाइम में सबसे ज़्यादा जरूरी है कि रिणियोबल सोर्स की तरफ देखा जाए जैसे सोलर अनरजी और विंड अनरजी क्योंकि ये सोर्स जल्दी से खत्म होने वाले सोर्स नहीं है और इनकी लाइफ बहुत ज़्यादा होती है जितनी जल्दी हम इन सोर्स को यूज करने की टेकनोलोजी बना लेंगे उतनी जल्दी हमें पेट्रोल की ख्यूमतों से और इसे खत्म होने की डर से छटकारा मिल जाएगा ये टाइम भले ही ओयले जैसे जैसे दुनिया बदल रही है और नए-नए एक्सपेरिमेंट्स के साथ टेकनोलोजी बदल रही है आने वाला टाइम इन ही रीनुइबल इनर्जी रिसोर्स का होगा इसलिए चितनी जल्दी हम इसमें आगे निकलेंगे उतना ही हम सूपर पावर बनने की होड में आगे होंगे इस वीडियो का सफर यहीं था वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना पूले और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें हम फिर लेकर आएंगे ऐसी ही नई-नई जानकारी वाली बातें एक नई अपिसोड में तबता किलिये अलविदा